एक्सरसाइज 6.5 का क्वेश्चन नंबर 4 करते हैं हम लोग, Maxima Minima Chapter है। ये कह रहा है सिद्ध कीजिए कि निम्नलिखित फलनों का उच्चतम या निम्नतम मान नहीं है। और पहला पार्ट इसमें है f x equal to e के पावर एक्स। ये फलन हमारे पास ई के पावर एक्स, इसको ये बोल रहे हैं कि इसका कोई उच्चतम या निम्नतम मान नहीं है। हम लोग जानते हैं उच्चतम या निम्नतम मान तब होता है जब आपको कोई क्रिटिकल जो है क्रांतिक बिंदु मिलता है, और क्रांतिक बिंदु वाले बिंदु पे ही हमारा जो है उच्चतम Maxima और minima होने का चांस रहता है। तो इसमें पहले क्रिटिकल पॉइंट हम लोग खोजते हैं और क्रिटिकल पॉइंट के लिए हम लोग एफ डैश एक्स निकालते हैं। तो ई के पावर एक्स का डिफ्रेंशिएशन ई के पावर एक्स और एफ डैश एक्स जो निकलता है उसको इक्वल टू हम लोग जीरो करते हैं, यानी ई के पावर ई के power x equal to zero. अब ई के पावर एक्स क्या हमारा कभी जीरो हो सकता है? ये तभी जीरो होगा। अब ई के पावर कुछ भी रखेंगे आप, ये तभी जीरो होगा जब इसको हम लोग लिखें x की वैल्यू माइनस इन्फिनिटी हो, तब तब ये हमारा जीरो होगा। तो वन अपान जैसे के power x equal to zero जब x equal to minus infinity, क्योंकि जब x equal to minus infinity रखेंगे तो वन अपान ई के पावर इन्फिनिटी, और ई के पावर इन्फिनिटी बहुत बड़ी संख्या होगी तो ये इक्वल टू जीरो। लेकिन x equal to minus infinity या प्लस इन्फिनिटी हमारा कोई नंबर नहीं है, यानी ई के power x equal to zero इसका क्या होगा, नो सोल्यूशन होगा। रियल नंबर x में इसका कोई सोल्यूशन नहीं होगा क्योंकि इन्फिनिटी हमारा जो है रियल नंबर नहीं है। तो एफ डैश ई के power x not equal to zero किसी भी वास्तविक x के लिए, यानी हमारा f dash x equal to zero कहीं पे होगा ही नहीं, यानी इसका एफ एक्स बराबर ई के पावर एक्स फलन में कोई क्रांतिक बिंदु है ही नहीं। तो हम लोग क्या कहेंगे, एफ एक्स बराबर ई के पावर एक्स फलन में कोई भी क्रांतिक बिंदु नहीं है। एफ एक्स बराबर ई के पावर एक्स फलन में कोई भी क्रांतिक बिंदु नहीं है, अतः ई के पावर एक्स फलन का कोई उच्चतम या निम्नतम मान नहीं है।
अगर हम लोग e की पावर x का ग्राफ देखें सिंपली तो उससे भी हमको समझ में आ जाएगा कि उच्चतम और निम्नतम मान इसका नहीं है। इसका क्या मतलब है, ये एक्स एक्सिस हो गया, वाई एक्सिस ही हमारा ओरिजिन है, और जो e के पावर x का आपका ग्राफ बनता है ये इस तरीके का बनता है। ये इधर चला जाता है x की वैल्यू जैसे इन्फिनिटी तक, और ये इधर चला जाता है माइनस इन्फिनिटी तक, और x इक्वल टू जब जीरो होता है तो इसकी वैल्यू मिलती है वन, ये जीरो कामा वन, ये हमारा y इक्वल टू ई के पावर x। तो ये हमारा जो है माइनस इन्फिनिटी से आप चलना शुरू करेंगे तो ये इंक्रीजिंग फलन है, इंक्रीजिंग ही होते चला जाता है। तो इसमें ना कोई मैक्सिमम वैल्यू है ना कोई मिनिमम वैल्यू है। ये फोर्थ क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट हो गया। अब सेकंड पार्ट हम लोग करते हैं जी एक्स बराबर लॉग एक्स। तो सबसे पहले इसका Maxima या Minima नहीं है, इसके लिए हमको जी डैश एक्स निकालना होगा। जी डैश एक्स और लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन हो गया वन अपान एक्स। अब g dash x equal to zero अगर हम लोग करें तो इससे हमको क्रांतिक बिंदु मिलेगा one upon x equal to zero. तो वन अपान एक्स की वैल्यू कभी भी जीरो नहीं हो सकती, ये तब जीरो होगा जब एक्स इक्वल टू क्या हो, इन्फिनाइट हो, और इन्फिनाइट हमारा रियल नंबर में सोल्यूशन नहीं है, तो हम लोग कहेंगे g dash x equal to zero का कोई भी हल नहीं है, कोई भी हल नहीं है, अतः फलन जी एक्स बराबर लॉग एक्स में कोई क्रांतिक बिंदु नहीं है। तो कोई क्रांतिक बिंदु ही नहीं होगा तो ये Maxima Minima क्या होगा, में कोई क्रांतिक बिंदु नहीं है। जी एक्स बराबर लॉग एक्स का उच्चतम और निम्नतम मान नहीं है। थर्ड पार्ट है आपका h x equal to x cube plus x square plus x plus one. इसको हमको प्रूव करना है कि इसका कोई उच्चतम या निम्नतम मान नहीं है। तो सबसे पहला काम हम लोग एच डैश एक्स निकालेंगे, this equal to three x square plus two x plus one. अब h dash x equal to zero का जो सोल्यूशन होगा वही हमारा क्रांतिक बिंदु होगा। तो ये हम लोग देखते हैं, ये three x square plus two x plus one, इसकी तुलना A x square plus b x plus c से करने पर, इससे हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन से तुलना करते हैं। तो यहाँ पे जो ए बराबर हमारा आ जाएगा थ्री और बी बराबर आ जाएगा टू और सी बराबर वन। अब डिस्क्रिमिनेंट हम लोग देखें क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, तो ये होता है b square minus four a c. तो बी स्क्वायर यानी दो का square minus four into three into one, तो डी इक्वल टू आपका हो गया four minus twelve equal to minus twelve. तो डी हमारा क्या है, लेस देन जीरो, और ए हमारा है ग्रेटर देन जीरो। तो ए ग्रेटर देन जीरो है, डी लेस देन जीरो, और d d less than zero होता है हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, तो कोई भी रियल सोल्यूशन नहीं होता। तो three x square plus two x plus one equal to zero का कोई रियल सोल्यूशन नहीं होगा। हम लोग three x square plus two x plus one बराबर जीरो, डी लेस देन जीरो है, अतः इस समीकरण का कोई हल नहीं है, कोई वास्तविक हल नहीं है अगर ऐसा हम बोलें, क्योंकि जो हल आएगा वो आपका रियल नंबर नहीं होगा, तो कोई वास्तविक हल नहीं है। एच डैश एक्स बराबर जीरो का कोई वास्तविक हल नहीं, क्योंकि इसका जो डी है डी लेस देन जीरो, हमको पता है जब क्वाड्रेटिक इक्वेशन का डी लेस देन जीरो होता है तब उसका कोई वास्तविक हल नहीं रहता, तो वास्तविक हल नहीं है, अतः हम लोग कहेंगे इसमें कोई क्रांतिक बिंदु ही नहीं है। अतः एच एक्स बराबर x cube plus x square plus x plus one का कोई उच्चतम या निम्नतम मान नहीं है। क्वेश्चन नंबर फाइव करते हैं हम लोग। प्रदत्त अंतरालों में निम्नलिखित फलनों के निरपेक्ष उच्चतम और निरपेक्ष निम्नतम मान ज्ञात कीजिए। तो इसके लिए हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, क्रांतिक बिंदु निकालते हैं, और क्रांतिक बिंदु में हमारा जो डोमेन का जो एंड पॉइंट होता है, अगर ये बिग ब्रैकेट है तो ये वाले बिंदु भी हमारे क्रांतिक बिंदु के रूप में लिए जाते हैं। उसके बाद क्रांतिक बिंदु मिल गया और ये अंत वाले जो दो बिंदु ले लिए, इन सब पे हम लोग वैल्यू निकाल लेंगे। जो सबसे बड़ी वैल्यू होगी वो आपका निरपेक्ष उच्चतम मान हो गया, और जो सबसे छोटी वैल्यू वो निरपेक्ष निम्नतम मान। तो f dash x equal to ये हो गया आपका three x square. F dash x equal to अगर आप जीरो करें तो three x square equal to zero यानी एक्स इक्वल टू जीरो। तो एक्स इक्वल टू हमको मिल गया जीरो एक क्रांतिक बिंदु और ये माइनस टू और टू। इन तीनों पे हम लोग फलन की वैल्यू निकालेंगे, जो सबसे बड़ी वैल्यू आएगी जिस पे, तो एक्स इक्वल टू जीरो पे यानी एफ जीरो की वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, जीरो का क्यूब बराबर zero. X equal to minus two पे एफ माइनस टू माइनस टू का whole cube equal to minus eight और x इक्वल टू टू पे वैल्यू एफ टू फलन में हम लोग x की जगह पे टू रख दें, two cube equal to eight. तो इसमें सबसे बड़ी वैल्यू क्या है हमारी एट, तो एट हमारी क्या हो जाएगी, ये निरपेक्ष Maxima हो जाएगा, निरपेक्ष उच्चतम मान, तो एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू भी बोलते हैं, एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू। तुम्हारा x बराबर दो पे जो आ गया आपका निरपेक्ष उच्चतम मान, उच्चतम मान, और ये कितना है एट, और x equal to minus two पे ये हमारा न्यूनतम है, x बराबर माइनस टू पे निरपेक्ष निम्नतम मान, न्यूनतम मान माइनस एट है। ये क्वेश्चन नंबर फाइव का फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकंड पार्ट आपका है f x equal to sine x plus cos x और x की वैल्यू जीरो से पाई के बीच में, और जीरो और पाई पे बिग ब्रैकेट है इसलिए हमको जीरो और पाई वाले बिंदु भी इंक्लूड करना पड़ेगा। तो सबसे पहला काम हम लोग f dash x equal to zero करके क्रांतिक बिंदु निकालते हैं। तो साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन कॉस एक्स और कॉस एक्स का minus sine x, f dash x equal to zero करेंगे आप तो cos x minus sine x equal to zero, यानी cos x equal to sine x equal to या इक्वल टू कॉस एक्स। यहाँ से अगर कॉस एक्स से दोनों तरफ डिवाइड कर दें तो tan x equal to one हो जाएगा, यानी tan x equal to one और tan वन को हम लोग tan पाई बाई फोर लिख सकते हैं क्योंकि tan पाई बाई फोर की वैल्यू वन होती है। तो यहाँ जो x की वैल्यू आ आ जाएगी एक वैल्यू पाई बाई फोर, अगली value pi plus pi by four क्योंकि टेन की वैल्यू पाई के बाद रिपीट करती है, लेकिन pi plus pi by four हमारा pi plus pi by four ये कैंसिल हो गया क्योंकि ये पाई से बड़ा है। तो हमको जो क्रांतिक बिंदु मिल गया x equal to pi by four और ये एंड पॉइंट भी हमारे हो गए जीरो और पाई। अब इन्हीं तीनों पे वैल्यू निकालेंगे, जो सबसे बड़ी वैल्यू होगी वो एब्सोल्यूट Maxima होगा। तो f of pi by four सबसे पहले हम लोग निकालते हैं, तो ये हो जाएगा sine pi by four plus cos pi by four. Sine pi by four की value one by root two, cos pi by four की value one by two by root two हो गया, यानी टू बाई रूट टू, इसका मतलब रूट टू। तो f of pi by four की वैल्यू आ गई आपकी root two. F of zero की वैल्यू हम लोग देखते हैं एक्स इक्वल टू जीरो पे यहाँ लिख देते हैं x equal to pi by four, यहाँ पे एक्स इक्वल टू जीरो, तो ये हो जाएगा sine zero plus cos zero, sine zero की जीरो वैल्यू जीरो, कॉस जीरो की वैल्यू वन, तो एफ जीरो की वैल्यू आ गई वन, तो एफ जीरो हमारा आ गया वन। एक और बचा है x equal to pi, pi पे हम लोग निकालते हैं एफ पाई, यानी sine pi plus cos pi, और साइन पाई की वैल्यू होती है जीरो और कॉस पाई की वैल्यू माइनस वन, तो ये आपका आ गया माइनस वन। तो एफ पाई हमारा आ गया माइनस वन। अब एब्सोल्यूट जो है हमको सबसे बड़ी वैल्यू क्या है, तीन वैल्यू मिली हमको, root two one minus one, तो सबसे बड़ी वैल्यू हमारी क्या है, रूट टू। तो ये हमारा f pi by four equal to root two हमारा क्या होगा, ये एब्सोल्यूट Maxima और ये एब्सोल्यूट Minima. तो हम लोग कहेंगे निरपेक्ष उच्चतम मान, निरपेक्ष उच्चतम मान x बराबर पाई बाई फोर पर रूट टू है और निरपेक्ष निम्नतम मान, निरपेक्ष निम्नतम मान x बराबर पाई पर माइनस वन है। थर्ड पार्ट हम लोग करते हैं, आपका है f x equal to four x minus one by two x square, x की वैल्यू माइनस टू से नाइन बाई टू तक है। इसमें हमको एब्सोल्यूट Maxima एब्सोल्यूट Minima निकालना है। तो सबसे पहले हमारा काम होगा एफ डैश एक्स निकालें और उसको इक्वल टू जीरो करें। तो एफ डैश एक्स हमारा हो गया फोर एक्स का differentiation four minus one by two into x square का differentiation two x, f dash x equal to zero करेंगे तो यहाँ से हमारा आ जाएगा फोर माइनस ये टू टू ख़त्म हो गया, एक्स इक्वल टू जीरो, यहाँ से आ गया आपका एक्स इक्वल टू फोर। तो आपका एक क्रांतिक बिंदु तो एक्स इक्वल टू फोर मिल गया, एक्स इक्वल टू फोर। और जो आपका जिस पे फंक्शन परिभाषित है आपका वो लास्ट वाले बिंदु अगर यहाँ पे बिग ब्रैकेट है तो ये बिंदु भी दोनों आपके लेने पड़ते हैं। तो ये माइनस टू और नाइन बाई टू। अब इन तीनों पे हम लोग वैल्यू निकाल लेंगे फलन की, जो सबसे अधिकतम वैल्यू होगी वो मैक्सिमम होगी, एब्सोल्यूट मैक्सिमम, जो सबसे छोटी होगी वो आपका निरपेक्ष निम्नतम होगा। तो एक्स इक्वल टू फोर पे हम लोग निकालते हैं एफ फोर की वैल्यू। तो एफ फोर आपका हो गया four into four minus one by two into four का स्क्वायर, तो this equal to sixteen minus eight, ये सोलह बटा दो आठ हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू आ गई एट, यानी एफ फोर की वैल्यू आपकी आ गई eight. X equal to minus two पे हम लोग निकालें, यानी एफ माइनस टू की वैल्यू, तो फंक्शन में जो four x minus x square by two है उसमें एक्स की जगह पे माइनस टू पुट कर दें तो one by two minus two का होल स्क्वायर, तो f minus two equal to minus eight और ये माइनस ये फोर बाई टू टू हो जाएगा, तो this equal to minus ten. तो एफ माइनस टू की वैल्यू आपकी आ गई माइनस टेन। फिर अब एक्स इक्वल टू हम लोग नाइन बाई टू पे निकालते हैं f of nine by two, तो एक्स के प्लेस पे nine by two minus one by two nine by two का होल स्क्वायर, तो दिस इक्वल टू ये हो जाएगा अट्ठारह माइनस अट्ठारह बटा चार, तो ये हो जाएगा चौवन बटा चार। तो चौवन बटा चार मतलब ये तेरह, तेरह से बड़ा आ रहा है। तो तीन वैल्यू हमको मिल गई, f four equal to eight, f minus two equal to minus ten और ये। अब देखिए हमारा जो सबसे छोटी वैल्यू है ये क्या है, माइनस टेन, और सबसे बड़ी वैल्यू ये है। तो हमारा जो Maxima हो, हो गया x equal to nine by two पर हमारा निरपेक्ष मैक्सिमम, निरपेक्ष उच्चतम मान चौवन बटा चार तथा x equals to minus two पर निरपेक्ष निम्नतम मान, निरपेक्ष निम्नतम मान माइनस टेन है। तो आपका ये एब्सोल्यूट निरपेक्ष Maxima और निरपेक्ष Minima पता चल गया। F four into nine by two, ये हमारा दो दूनी चार, ये अट्ठारह माइनस और सॉरी ये नौ नौ इक्यासी बटा चार होगा। ये थोड़ा सा सुधार कर लेते हैं इसमें, ये नाइन बाई इक्यासी बटा चार बहत्तर माइन, ये हो जाएगा आपका अट्ठारह चौके बहत्तर, इक्यासी बटा चार दूनी आठ हो जाएगा ये, क्योंकि वन बाई टू पहले से है। तो इसकी वैल्यू आपकी हो जाएगी इक्यासी अट्ठारह माइनस इक्यासी बटा चार, इक्यासी बटा दो दूनी चार दूनी आठ, तो ये अट्ठारह, इसकी वैल्यू आ जाएगी आपकी seven point eight seven five, seven point eight seven five. तो हमारी जो मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी एफ फोर पे होगी वो एट, तो एक्स इक्वल टू चार पे और मैक्सिमम वैल्यू आपकी होगी एट। इसमें थोड़ा सा कैलकुलेशन मिस्टेक था, एक्स इक्वल टू जब नाइन बाई टू रखेंगे तो four into nine by two minus one by two nine by two का होल स्क्वायर, तो ये दो से कैंसिल, दो दूनी चार, ये अट्ठारह माइनस, ये आपका हो गया अट्ठारह माइनस इक्यासी बटा इक्यासी बटा आठ, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी seven point eight seven five. और निरपेक्ष निम्नतम निम्नतम मान हमारा माइनस टेन है और absolute maximum x equal to four पे एट है। ये थर्ड पार्ट हो गया।
अब इसी का एक पार्ट और हम लोग करते हैं, f x equal to x minus one का होल स्क्वायर प्लस थ्री। तो सबसे पहला काम हमारा एफ डैश एक्स निकालेंगे, तो ये two into x minus one हो गया। F dash x equal to zero करेंगे तो two x minus one equal to zero यानी एक्स इक्वल टू वन। तो जो क्रांतिक बिंदु हमको मिल गए, क्रांतिक बिंदु ये आपका हो गया x equal to one minus three और ये एक्स इक्वल टू वन तो रिपीट हो जाएगा, तो सेम बात है, ये दो बार लिखने की ज़रूरत नहीं। X equal to one, x equal to minus three और एक्स इक्वल टू वन तो दो बार लिखेंगे क्या। अब हम लोग इस पर एक्स इक्वल टू वन पे वैल्यू निकालते हैं एफ वन, तो एफ वन हमारा हो जाएगा वन माइनस वन का whole square plus three, one minus one से जीरो हो गया थ्री, यानी x equal to minus three पे वैल्यू निकालें, एफ माइनस थ्री की वैल्यू हो जाएगी माइनस थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस थ्री, तो f minus three equal to sixteen plus three equal to nineteen. अब हमारा जो मिनिमम वैल्यू हो गया वो थ्री और मैक्सिमम वैल्यू हो गया नाइनटीन। तो निरपेक्ष उच्चतम मान, निरपेक्ष उच्चतम मान x इक्वल टू वन पर, सॉरी निरपेक्ष निम्नतम मान x इक्वल टू वन पर तीन है और निरपेक्ष उच्चतम मान x equal to minus three पर नाइनटीन है।